कि यह नाम है सर आपका मेरा नाम आशीश रुस्तगी आशीश आपने प्रेश्वार्टा करी है क्या उद्देश यह है कि हमने जैपरकाश अशोचेट लिमिटेट से घर लिया उसमें उन्होंने कहा कि एक जैपरकाश इंफरटेक लिमिटेट कमपनी को पैसा दिलाया वो दिवालिया के लिए चली गए कमपनी पैसा होने के बाद भी होम बायर्स का पैसा डाइवर्ट कर दिया अब हमको गवर्मेंट की तरफ से एक रेजलूशन चाहिए था एनबी सी सी उसमें एक कंस्ट्रक्शन करने के लिए गवर्मेंट की डिरेक्शन से आगया आया लेकिन जो रेजलूशन प्रोफेशनल अपॉइंट हुआ है वो होम बायर के फेवर में बिलकुल काम नहीं कर रहा है जो वेब साइट्स बन रही है वो सब गड़बड हो रहा है बिलकुल भी सपोर्ट नहीं किया जा रहा और जो रेजलूशन प्रोसेस हमको चाहिए था जिससे की एनबी सी सी आगया है कंस्ट्रक्शन करें बिलकुल क्योंकि वो रेजलूशन प्रोसेसनल अपनी duty पूरी नहीं कर रहा है और इस समय हमारी एक यह भी डिमांड आ रही है यदि उसको problem हो रही है resolution अनुच जैन को नहीं समझ में आ रहा है कि इसका resolution कैसे करना है और defaulting company को जैपरकाश associate को support करना है तो उसको रस्ता बना कि दूसरे बंदे को आगे आना चाहिए दूसरे resolution professional को आना चाहिए बहुत simple है company के पास assets है home buyers का पैसा लगा हुआ है government इस provision के लिए आगे आगे है NBCC आगे आगे है उनको आके उसको construction करके हमको इस mental harassment से 10 साल से जो हम परिशान हो रहे हैं धक्के खा रहे हैं होम बैर्स उनको उससे बाहर approval जो आने है सारी सरकारी department से आनी है मामला एक public cause का है चीजें एक सिरे तक पहुँच गई है अब हमें और जुलाया न जाए हम बहुत ठक गए हैं 10 साल हो गया है अब इसका एक निवारा निकाला जाए हमें जल्द से जल्द हमारा घर दिया जाए इन बी सी सी के माध्यम से जल्दी से काम शुरू किया जाए और जो आई बी सी के अंदर का जो आई आर पी अपॉइंट हुए है श्री अनुज जैन जी या फिर जो डिफॉल्टिंग कंपनी के जो प्रमोटर रहे हैं इनके किसी भी तरह के हतकंडों को या साजिश को सकस्पूल ना होने दिया जाए इनको आप लोग हाइलाइट कीजिए